नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का electrical engineering in Hindi में। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं इलेक्ट्रिकल मशीन। तो इलेक्ट्रिकल मशीन में हम लोग देखेंगे डीसी मशीन। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके अलावा मैं Unacademy पर भी पढ़ाता हूँ, वहाँ पर भी मैंने electrical engineering की बहुत सारी वीडियोस अपलोड की हुई हैं। तो अगर आपको सभी वीडियोस देखनी है तो उसके लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके अर्पित शुक्ला सर्च करके आप वहाँ मुझे फॉलो कर लीजिए और हमारे द्वारा बनाए गए course को Enroll कर लीजिए। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए आपको एक भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ से भी जाकर आप course को देख सकते हैं और मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं इलेक्ट्रिकल मशीन होता क्या है। तो इलेक्ट्रिकल मशीन का डेफिनेशन देखिए। तो an electrical machine deals with the energy transfer either from mechanical to electrical form or from electrical to mechanical form. तो यानी इलेक्ट्रिकल मशीन क्या होता है? इलेक्ट्रिकल मशीन एक ऐसा मशीन है, ठीक है, जो किसमें डील करता है? एनर्जी ट्रांसफ़र, जो कि मैकेनिकल से इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रिकल से मैकेनिकल। बेसिकली इलेक्ट्रिकल मशीन में क्या होता है? बेसिकली इलेक्ट्रिकल मशीन में इलेक्ट्रोमैकेनिकल एनर्जी कन्वर्जन होता है, ठीक है। इलेक्ट्रोमैकेनिकल एनर्जी कन्वर्जन का मतलब क्या है कि जो हमारा इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है या मैकेनिकल एनर्जी जो है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, मान लीजिए कोई इलेक्ट्रिकल मशीन है, अगर उसके इनपुट में हम मैकेनिकल एनर्जी दें तो और आउटपुट में हमको इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिले तो वो क्या कहलाएगा? वो मशीन जो कहलाएगा वो जनरेटर कहलाएगा, ठीक है। अगर इनपुट में मैकेनिकल एनर्जी देते हैं और आउटपुट में इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलता है तो वो मशीन क्या कहलाएगा? Generator, electric generator. अगर मान लीजिए कोई इलेक्ट्रिकल मशीन है और उसके इनपुट में हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी को देते हैं और आउटपुट में हमको मैकेनिकल एनर्जी मिलता है तो वो क्या कहलाएगा? इलेक्ट्रिक मोटर, ठीक है। अगर इनपुट में इलेक्ट्रिकल एनर्जी देते हैं और आउटपुट में मैकेनिकल एनर्जी मिलता है तो वो क्या कहलाएगा? इलेक्ट्रिक मोटर। और इलेक्ट्रिकल मशीन देखिए, दो तरह का इलेक्ट्रिकल मशीन होता है, एक स्टैटिक इलेक्ट्रिकल मशीन और एक होता है rotating electrical machine. Static electrical machine क्या है? ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर में हम जानते हैं कोई मूविंग पार्ट नहीं होता है, तो वो क्या है? स्टैटिक इलेक्ट्रिक मशीन है।
ठीक है। और ट्रांसफार्मर में देखिए क्या होता है, ट्रांसफार्मर में जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट तक या प्राइमरी वाइंडिंग से सेकेंडरी वाइंडिंग तक, क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। और रोटेटिंग इलेक्ट्रिकल मशीन क्या है, तो रोटेटिंग इलेक्ट्रिकल मशीन जितने भी जनरेटर्स और मोटर्स हैं वो क्या हैं, रोटेटिंग इलेक्ट्रिकल मशीन हैं। तो हम लोग आज देखेंगे डीसी मशीन। तो डीसी मशीन क्या है, तो डीसी मशीन जो है DC generator और डीसी मोटर को जो है कंबाइंड रूप में क्या कहते हैं, डीसी मशीन कहते हैं। अगर कोई मान लीजिए इलेक्ट्रिकल मशीन है और उसको मैकेनिकल पावर देते हैं इनपुट में और आउटपुट में हमको डीसी इलेक्ट्रिकल पावर मिलता है तो ये क्या कहलाएगा, हमारा DC generator कहलाएगा। अगर मैकेनिकल पावर इनपुट में देते हैं और अगर आउटपुट में हमको डीसी इलेक्ट्रिकल पावर मिलता है तो वो क्या कहलाएगा, DC generator. और डीसी मोटर क्या कहलाएगा, जब जब हम एक किसी इलेक्ट्रिकल मशीन को डीसी इलेक्ट्रिकल पावर देते हैं और आउटपुट में मैकेनिकल पावर हमको मिलेगा तो वो क्या कहलाएगा, वो डीसी मोटर कहलाएगा। तो देखिए DC generator और डीसी मोटर दोनों जो है डीसी मशीन जो है डीसी मशीन को हम DC generator की तरह भी वर्क करवा सकते हैं और डीसी मोटर की तरह भी। यानी कहने का मतलब है जनरेटर और मोटर सेम मशीन को जनरेटर और सेम मशीन को डीसी मोटर की तरह यूज किया जा सकता है, ठीक है। अब देख लेते हैं जनरेटिंग डिवाइस जो है वो कैसे कार्य करते हैं। तो देखिए इनपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस से अगर मान लीजिए मैकेनिकल कोई सिस्टम लगा हुआ है और बीच में क्या होता है, कपलिंग मीडियम मैग्नेटिक फील्ड, और आउटपुट डिवाइस होता है वहाँ हमको इलेक्ट्रिकल सिस्टम, ठीक है। तो देखिए क्या करते हैं जनरेटिंग में हम मैकेनिकल इनपुट सिस्टम से मैकेनिकल इनपुट देते हैं और आउटपुट में हमको क्या मिलता है, इलेक्ट्रिकल मिलता है। कैसे इलेक्ट्रिकल मिलेगा, इलेक्ट्रिक सिस्टम से, और बीच में जो मीडियम है वो क्या होता है, वो मैग्नेटिक फील्ड होता है, ठीक है। इसी तरह मोटरिंग डिवाइस में क्या होता है, मोटरिंग डिवाइस में जो है इलेक्ट्रिकल सप्लाई देते हैं और हमको आउटपुट में मैकेनिकल मिलता है, मैकेनिकल पावर। तो इलेक्ट्रिकल सप्लाई के लिए इलेक्ट्रिकल सिस्टम यूज करते हैं और आउटपुट में हमारा मैकेनिकल सिस्टम से मैकेनिकल पावर मिलता है और बीच में जो है कपलिंग मीडियम होता है वो मैग्नेटिक फील्ड का, ठीक है। अब देख लेते हैं एनर्जी बैलेंस। तो देखिए हमने शुरू में पढ़ा हुआ है कि एनर्जी को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है, इसको हम केवल एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए the energy can not be created or destroyed but it can be transform transformed from one form to another. यानी एनर्जी को ना ही क्रिएट किया जा सकता है और ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, लेकिन उसको एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है या ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है।
तो देखिए ये जो कन्वर्जन है जनरेटिंग डिवाइस और मोटरिंग डिवाइस का, इस प्रोसेस में क्या होता है, हमारा एनर्जी ट्रांसफ़र होता है। ठीक है, अब हम जान रहे हैं एनर्जी जो ट्रांसफ़र हुआ है प्रैक्टिकल डिवाइस में पूरा एनर्जी जो है हंड्रेड परसेंट ट्रांसफ़र होना संभव नहीं है, कुछ ना कुछ उसमें लॉस होगा, तो उसको बोलते हैं एनर्जी लॉस। ठीक है, अब ये जो बीच में जो मीडियम दिख रहा है, कपलिंग मीडियम, जो मैग्नेटिक फील्ड है, उसमें क्या होता है, एनर्जी स्टोर्ड भी हो जाता है। ठीक है, तो एनर्जी स्टोर्ड ये भी एक तरह का इस प्रोसेस में एनर्जी स्टोर्ड भी होता है। ठीक है, अब देख लेते हैं जनरेटर का वर्किंग क्या है। Working principle of a DC machine as a generator, यानी जनरेटर के रूप में डीसी मशीन का वर्किंग प्रिंसिपल। तो देखिए सभी जनरेटर्स जो होते हैं डायनेमिकली इंड्यूस्ड प्रिंसिपल पर कार्य करते हैं। ठीक है, और ये डायनेमिकली इंड्यूस्ड प्रिंसिपल है क्या, ये Faraday's law of electromagnetic induction है। ठीक है, तो अब देख लेते हैं Faraday's law of electromagnetic induction क्या है। तो फैराडेज लॉ ने, फैराडे ने दो नियम दिए थे, उन्हीं को Faraday's law of electromagnetic induction कहते हैं। पहला नियम क्या कहता है, पहला नियम ये कहता है whenever the number of magnetic line of force or flux linking with a coil change and EMF get induced in that coil. यानी कहने का मतलब क्या है, जब भी किसी भी कॉइल में फ्लक्स जो है लिंक करता है वो चेंज होता है तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस होता है। ठीक है, जब भी किसी कॉइल में लिंक करने वाला फ्लक्स जो है वो चेंज होता है तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस होता है। ये पहला नियम है फैराडेज लॉ का। दूसरा नियम क्या है, जो ये ईएमएफ है उसका मैग्नीट्यूड कितना होता है वो दूसरे लॉ से मिलता है। तो देखिए the magnitude of induced EMF is directly proportional to the rate of change of flux linkage. तो देखिए जो ये मैं इंड्यूस्ड ईएमएफ का मैग्नीट्यूड होता है वो किसके बराबर होता है, वो बराबर होता है rate of change of flux linkage. Rate of change of flux linkage. Flux linkage क्या होता है, फ्लक्स लिंकेज को लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं और ये होता है कितना जो है नंबर ऑफ टर्न्स हैं कॉइल में और कितना फ्लक्स है। तो lambda is equal to N phi. तो हम यहाँ से कह सकते हैं ईएमएफ जो है E is equal to directly proportional to d lambda by D T, और यहाँ से lambda is equal to N phi होता है, चूँकि एन जो है वो है कांस्टेंट, ठीक है, वो परिवर्तित नहीं होता है, इस वजह से उसको हम बाहर लिख सकते हैं। तो E is directly proportional to N d phi by D T, ये आ जाएगा हमारा। यही क्या है, यही है हमारा फैराडेज लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स का दूसरा नियम, ठीक है। और इसी प्रिंसिपल पर कार्य करता है हमारा जनरेटर, डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ के प्रिंसिपल पर कार्य करता है, ठीक है। तो अब देख लेते हैं ईएमएफ क्या होता है। तो देखिए ईएमएफ जो है दो तरह का ईएमएफ होता है, इंड्यूस्ड ईएमएफ। इंड्यूस्ड ईएमएफ दो तरह का होता है, एक होता है डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ और दूसरा होता है स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ, ठीक है। दोनों में देखिए क्या होता है, दो चीज़ कॉमन है, फील्ड और कंडक्टर। अगर मान लीजिए फील्ड स्थिर है और कंडक्टर रोटेट कर रहा है तो कौन सा ईएमएफ इंड्यूस होगा, तो डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा। अगर मान लीजिए फील्ड रोटेट कर रहा है और कंडक्टर स्थिर है तब भी कौन सा ईएमएफ इंड्यूस होगा, डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा। और स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ को दो तरह से फर्दर डिवाइड कर सकते हैं, सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ और म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ। इसमें क्या होता है, फील्ड स्थिर होता है और कंडक्टर ये भी स्थिर होता है, ठीक है। और जो स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है और ठीक है, स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ में म्यूचुअल जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है वही किसका वर्किंग होता है, ट्रांसफार्मर का वर्किंग होता है। तो देखिए इसमें दोनों में अंतर क्या है, थोड़ा सा अंतर समझ लेते हैं। तो देखिए डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ में क्या होता है, जो मैग्नेट है या कंडक्टर है उसका फिजिकल मूवमेंट होता है, ठीक है, वो फिजिकल मूवमेंट होगा। तो क्या होगा डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ में, physical movement of magnet or conductor. Statically induced EMF में क्या होगा, no physical movement of magnet or conductor, यानी मैग्नेट या कंडक्टर का कोई फिजिकल मूवमेंट नहीं होगा। और देखिए स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ में जो है ट्रांसफार्मर आप देखे होंगे, ट्रांसफार्मर में क्या करते हैं, इसमें जो फ्लक्स है वो कैसे चेंज करते हैं, वो करंट को इंक्रीज या डिक्रीज करके, जो कि कैसे पॉसिबल है, केवल अल्टरनेटिंग सप्लाई द्वारा पॉसिबल है, ठीक है, अल्टरनेटिंग सोर्स द्वारा। अगर मान लीजिए ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर में क्या करेंगे, प्राइमरी में करंट को बढ़ाएंगे या घटाएंगे, उससे क्या होगा, फ्लक्स हमारा चेंज हो जाएगा। तो और कंडक्टर भी जान रहे हैं हम स्थिर होता है, तो इस तरह से फ्लक्स जो चेंज हो रहा है वो कैसे चेंज हो रहा है, उसमें ना ही फ्लक्स रोटेट कर रहा है और ना ही कंडक्टर रोटेट कर रहा है। तो इस तरह का ईएमएफ क्या कहलाता है, स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ कहलाता है, ठीक है। और डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ जो जनरेटर्स और मोटर्स में जो ईएमएफ इंड्यूस होता है वो डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो नीचे कमेंट कीजिए और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।